Good evening everyone, मैं Dr. Swati Sharma English Sutra में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और, अ, आज है KVS TGT का डे 17, No Men are foreign आप लोगों को पढ़ाऊंगी। उससे पहले मैं आप लोगों से कुछ बात करना चाहती हूँ कि जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि, अ, अ, भाई, UP TGT PGT की डेट निकलवाने के लिए लगातार जो है, अ, जितने भी जो पद, अ, जो छात्र संगठन है वो इसके लिए प्रयास कर रहे हैं। और, अ, हम सब भी यही चाहते हैं कि जल्द से जल्द UP TGT PGT की डेट जो है वो जो 2022 का विज्ञापन है उसकी डेट जल्द आए और जिससे कि लोग जो हैं वो अपना एग्ज़ाम दें और सिलेक्ट हों और इस साल नौकरी लें। तो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी और ये मैं चाहती हूँ कि अगर आप लोग कहीं भी लगता है कि, अ, इस चीज़ से फ़ायदा हो सकता है तो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूँगी कि आप में से जो लोग वहाँ पर हैं इलाहाबाद में वो उन्हें सपोर्ट करें, उनको उनके, अ, जो उनकी जो चीज़ चीज़, अ, भाई वो हम ही लोगों के लिए वो चीज़ें कर रहे हैं, वो डिमांड कर रहे हैं कि UP TGT PGT 2022 की डेट जो है वो एग्ज़ाम की डिक्लेयर की जाए। तो आप लोग भी उन्हें से ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में उनको सपोर्ट दें और इससे जो है उनका भी एक उनको एक, एक मॉरल सपोर्ट भी मिलता है, एक जब लोगों को सपोर्ट मिलता है, क्योंकि अगर हम लोग घर ही बैठे रहेंगे, इतनी ठंड हो रही है, उसमें भी वो लोग हम लोगों के लिए जुटे हुए हैं, तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम लोग भी उनको सपोर्ट करें। तो I hope कि आप लोग भी उनको सपोर्ट करेंगे और उनके पास जो है जिस तरीके से भी उनके पास पहुंचकर और उनका साथ देकर हम सबको उनका सपोर्ट जो है वो करना चाहिए, जिससे डेट UP TGT PGT की जल्द से जल्द रिलीज़ हो। तो इसी के साथ आज हम लोग अपना चैप्टर जो है वो है KVS TGT का No Men are foreign, वो स्टार्ट करेंगे। ये जो पोएम है No Men are foreign, ये लिखी है जेम्स फैल्कनर किर्कप ने और ये पोएम जो है एक इसका जो, अ, अंडरनीथ मीनिंग है वो ये है कि ये पोएम जो है वो, अ, वर्ल्ड वॉर वन के, अ, बाद जो है वो लिखी गई है। तो यानी कि नाइनटीन फोर्टी, 1939 से 45 तक, अ, वर्ल्ड वॉर, अ, सेकेंड चला और उसके जो, अ, आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो सभी लोगों ने झेले, देखे, तो क्या उसके प्रभाव जो हैं वो रहे। और ये पोएम जो है उसके बाद का एक आफ्टर इफेक्ट बताता है कि कैसे वॉर जो है वो लोगों को बर्बाद कर देता है और everyone is same beneath the uniform. तो ये जो है वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद का एक आज जो है मेरा माइक जो है वो सेट नहीं हो रहा है, एक मिनट जो है चश्मा कहीं को जा रहा है, माइक कहीं को जा रहा है, एक मिनट ज़रा सेट कर लो इसे।
चलिए स्टार्ट करते हैं। माइक जो है अभी ये सही जगह पे अब आया है। James Falconer Kirkup was born on April 23rd, 1918 and died on May 10, 2009. He was an internationally acclaimed poet. वो एक अच्छे पोएट थे, नॉवलिस्ट थे, प्लेराइट थे एंड ट्रांसलेटर। 30 बुक्स लिखी उन्होंने जिसमें ऑटोबायोग्राफी, नॉवेल्स एंड प्लेज थे। उनकी पहली बुक ऑफ पोइट्री थी the drowned sailor at the downs, जो कि पब्लिश हुई थी 1947 में, और उनकी जो लास्ट वॉल्यूम था that was published in during the summer of 2008 by Red Squirrel Press and was launched at a special event at Central Library in South Shields. ये पोएम जो है इसको मैं प-, आपको बताती हूँ, उसके बाद इसकी समरी वगैरह सब इसमें दी हुई है। इसमें क्वेश्चंस कोई, अ, बहुत, अ, ओवर द टॉप क्वेश्चंस मुझे इसमें नहीं मिले, तो बहुत साधारण से क्वेश्चन है, तो मैं इसको केवल आप इसको पोएम अच्छे से जो है मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ। तो देखिए, पहला इसमें पोएम में है remember no men are strange, no countries foreign. याद रखो, नो, देखिए एक, अ, इसमें ना कोई राइम स्कीम नहीं है, और शुरुआत जो होती है ना, देखिए कॉलोक्वियल वे में शुरुआत हुई है, यानी कि डे टू डे लैंग्वेज में स्टार्ट हुई है। No men are for strange, repetition हो रहा है, no no, no countries foreign, no men are strange. Here he means to say कि कोई भी व्यक्ति अपरिचित नहीं है। नो कंट्रीज फॉरेन, कोई भी जो देश है वो अजनबी नहीं है, यानी कि कोई भी देश जो है वो, अ, अजनबी नहीं है हमसे। बीनीथ ऑल यूनिफॉर्म, सारी यूनिफॉर्म्स के नीचे अ सिंगल बॉडी ब्रीथ, सभी का एक समान जो है वो एनाटॉमी, एक जैसा शरीर है जो breathe, a single body breathes like ours, जैसा हमारा शरीर है वैसा ही उनका है। The land our brothers walk upon is earth like this, जिस धरती पे हमारे भाई चलते हैं वो धरती ऐसी ही है जिस पे हम रहते हैं। In which we all shall lie, जिस पर हम सारे जो हैं वो लेटते हैं। They too aware of sun, air and water, यहाँ पर देखिए वो भी सन, एयर एंड वाटर, वो भी उसी सन, उसी एयर, उसी वाटर को फील करते हैं जैसे हम करते हैं। सन सर्दी गर्मियाँ, एयर सर्दियाँ, वाटर बरसात। सन एयर वाटर से जो एक पार्ट से पूरे के पूरे, अ, जो है पूरे उसको बताया गया है, पूरे, अ, सीजन को बताया गया है। तो ये हो गया सिनेकडोकी।
They too aware of sun, air and water, वो भी हमारी तरह गर्मी, सर्दी, बरसात झेलते हैं। They are fed by peaceful harvest, ये ट्रांसफर्ड एपिथेट है, शांतिपूर्ण जो है पीसफुल, या वही वो जो है हार्वेस्ट को पीसफुल कहा गया है कि जब शांति के दिनों में बहुत अच्छी फसल होती है तो वो भी उसी फसल को खाते हैं। जब बहुत लंबे समय तक युद्ध चलते हैं तो दे लॉन्ग विंटर स्टार्व, तो वो वॉर्स लॉन्ग विंटर, वॉर को लंबे विंटर से कंपेयर किया गया है। तो यहाँ पर मेटाफर है कि वॉर के लंबे विंटर में जब वॉर बहुत लंबे समय तक चलता है तो वो भी भूखे रहते हैं। Their hands are ours, उनके हाथ भी हमारे जैसे ही हैं। And in their lines we read, और उनकी हाथों की रेखाओं में हम पढ़ते हैं, a labour not different from our own, एक ऐसा जो लेबर, एक ऐसा uh, जो uh, मेहनत जो हमारी मेहनत से अलग नहीं है। So here the poet says, here the poet this is tells the after effects of war after World War One and World War Two. People uh, have people did realize that war is good for nothing. Remember, he says that always keep in mind that every person is same. Whatever uniform we wear, yes, it means to whichever country we belong, to whichever country soldier we are. But beneath that uniform, there is a single body that looks like the body of that, that has the same feature that we have. The land our brothers walk upon, the land on which people walk, it is the same land on which we all lie. It means after death, we all shall lie in the same earth. After death, everyone is same. They too aware of sun, air and water. As we suffer winters, summer and rain, in the same way, the people of other countries as well suffer the same thing. We find figure of speech synecdoche in sun, air and water. As we are fed by, uh, harvest, in the same way they are fed by the same harvest. They enjoy feast when there is peace everywhere, and they starve when the war breaks out. Their hands are ours. Their hands are the same as we have. And in the in the in the lines of their hands we read the same labor. It means they do the same they do the same kind of labor as we do. It means there is no distinction between the labor of, uh, other country, uh, other countrymen and, uh, uh, our, our labor. A labor not different from our own.
Remember they have eyes like ours that have, ये रिपीटिशन हो रहा है, देखिए, remember they have eyes like ours that wake, याद रखिए उनकी भी ऐसी ही आंखें हैं जैसी हमारी है। सेम चीजें रिपीट हो रही हैं। That wake or sleep and strength that can be won by love, उनमें भी वो ताकत है, ताकत को जीता जा सकता है केवल प्यार से, नफरत से नहीं। It means if you want to rule, we have, we should know, we should know how to love others. By hating others only we can spread violence, we can spread hatred, and we can only divide. But if we want to unite, we have, we should start learning, we should start learning the concept of love. By love, in ev-, in every land is common life that all can recognize and understand. हर जगह एक सी जिंदगी है जो हमें समझना है और हमें पहचानना है। It means everywhere the life is same, just we have to understand that whatever type, the type of life they are leading, that is the same type of life that we are leading. Let's remember whenever we are told to hate our brothers, जब भी हमसे कहा जाता है कि अपने भाइयों से नफरत करो, it means when we are told to, uh, to, to, uh, fight with our brothers, to fight with our, with, uh, against, uh, the people of other countries, it is ourselves that we shall dispossess. तो हम और किसी को नहीं, खुद को ही धोखा देते हैं, खुद को ही निं-, खुद की निंदा करते हैं और खुद को ही वंचित करते हैं। It means if we are told, अगर हमसे कहा जाता है कि, uh, fight against, uh, other people, then we are betraying ourselves, we are condemning ourselves, and we are usurping the right of us. हम किसी और का राइट नहीं usurp कर रहे हैं, अपना ही कर रहे हैं। Remember we who take arm against each other, जब हम एक दूसरे के खिलाफ, uh, uh, आर्म्स जो हैं वो उठाते हैं, it is the human earth that we defile. तो ह्यूमन अर्थ, तो ये मानवीय धरती है जिसे हम गंदा करते हैं। Human earth that we defile. Our hells of fire and dust outrage the innocence. Our hells of fire means है, यहाँ पर नफरत को हेल्स ऑफ फायर कहा गया है। तो यहाँ मेटाफर है कि हम अपनी नफरत को और अपने डस्ट एंड अपनी नफरत और, अ, जो हमारे, अ, एंगर है उससे हम इनोसेंस, यानी कि जो एक गुण है, एक मानवीय गुण है, अच्छा गुण है, उसे खराब करते हैं। Of air that is everywhere, हम क्या करते हैं, we outrage the innocence of air, air की इनोसेंस को, यानी कि हम द, हवा को पॉल्यूट करते हैं। It means we just destroy this beautiful earth, this epitome of uh, uh, innocence. We in, we destroy this epitome of innocence. And he says, remember, no men are foreign and no countries change. को याद रखना, तो ये रिफ्रेन हो गया है कि कोई भी व्यक्ति अपरिचित नहीं है, कोई भी कंट्री जो है वो अनजान नहीं है। Here he means to say that we all of us are same, and if we start feeling like this, there will be no wars and peace will prevail everywhere. So No Men Are Foreign can be described as a post-colonial poem. ये एक post-colonial poem हम कह सकते हैं और um, which talks of globalization. ये पोएम जो है 45 के बाद ही लिखी गई होगी, क्योंकि जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड जो है वो ख़त्म हो गया था। And dissidents were revolting against the oppressive rule of, जब लोग जो हैं वो कॉलोनियल पावर्स के अगेंस्ट खड़े हो रहे थे, and this was rejected by the local citizen. Kirkup's poem echoes these sentiments and he wants his readers to celebrate these differences rather to be enslaved. कि he wants कि हमको इन differences को um, accept कर लेना चाहिए, तभी हम जो है जब हम डिफरेंसेस को एक्सेप्ट करके एक दूसरे के डिफरेंसेस को एक्सेप्ट कर लेंगे तो कोई आर्ग्यूमेंट ही नहीं होगा। We have many ways of thinking of other people as different from us. They may belong to different countries, but they have a same persona. In this poem, No Men Are Foreign, however, the poet reminds us of many ways in which we are all the same. हम सारे एक हैं, for we all are human beings. Nature never differentiates between men of different countries. ठीक है, ये पोएम एक एम्फेसाइज करती है इस फैक्ट पे that people of different countries have same physical, mental and emotional experiences. That we I have told you earlier that we have same feelings. Uh, when we are sad, we shed tears. When we are happy, we burst into laughter. So the feelings are same. Maybe the language is different, but the feelings are same. They are in no way different, even though they wear different clothes and speak different languages. The dust and smoke caused by war weapons pollute the very air we all breathe. कि जो हमारी नफरत है वो उस एयर को pollute कर देती है। Thus we should never fight with others. We should remember that all of us are the children of same God when there is no essential difference between us. Where there is a room for hatred. तो नफरत की जगह ही कहाँ है? नहीं है जगह, नहीं नफरत करनी है ना, नहीं करनी नफरत। Start loving. Poetic devices in No Manner. ये इस पोएम में कोई भी राइम स्कीम नहीं है, इसमें फ्री वर्ड्स है। पोइटिक डिवाइसेस, मेटाफर इसमें यूज किया गया है Beneath all uniforms a single body breathes. Uniforms जो है वहाँ पर ये आइडेंटिटीज़ है मिलिट्री को यूनिफॉर्म से। वैसे यूनिफॉर्म से अगर मिलिट्री को कहा जा रहा है तो फिर ये सिनेक्डोकी पार्ट फॉर होल हो गया, तो ये सिनेक्डोकी है, मेटाफर से ज़्यादा सिनेक्डोकी है। मिलिट्री से, मिलिट्री से यूनिफॉर्म से मिलिट्री को बताया जा रहा है तो that is synecdoche. The poet again war's long winter, ये मैंने आपको बताया था विंटर को वॉर से कंपेयर किया जा रहा है, मेटाफर है। एलिट्रेशन है, बॉडी ब्रीथ्स बी बी और war winter W W. Transferred epithet है, तो इसमें देखिए पीसफुल हार्वेस्ट में मैंने आपको बताया था पीसफुल पर्सन होता है तो हार्वेस्ट के लिए यूज किया गया है। रिपीटिशन पूरी पोएम में रिपीटिशन है, रिमेंबर रिमेंबर वर्ड आप कई बार लेते हैं और पहले ही और लास्ट वाले या रिफ्रेन भी इसको कहा जा सकता है। और remember no man are strange. तो अब ये इसके एमसीक्यूज हैं, मैं ये तो नहीं कह रही इसके एमसीक्यूज बहुत टॉप ऑफ टॉप लेवल के हैं, मगर जो भी है ठीक ठाक है उसमें। तो पहला क्वेश्चन है what is the rhyme scheme of this poem. एक चीज़ मैं आप लोगों को बता देती हूँ, जब कोई चीज़ मुझको बहुत अच्छे से अच्छी मिल जाती है तो मैं वो चीज़ अच्छी उतनी अच्छी आपके लिए ले आती हूँ, और जैसी मुझे इतनी बढ़िया नहीं मिलती है तो मैं पहले ही कह के चलती हूँ कि भाई ये बहुत साधारण से क्वेश्चंस हैं और इस पे ज़्यादा क्वेश्चंस हैं भी नहीं, तो जितने क्वेश्चंस हैं मैं उतने ही आप लोगों को करवा रही हूँ। आज तो सेशन भी बहुत छोटा ही रहेगा। What is the rhyme scheme of this poem? जैसा मैंने आपको बताया था इस पोएम की राइम स्कीम कुछ भी नहीं है, no rhyme scheme, it's a free verse. Question number two, what we should we not do to others? Love, hate, care, meet. हमें दूसरों से क्या नहीं करना चाहिए? हेट, नफरत नहीं करनी चाहिए। जो आजकल का क्लियर फंडा है, तुम मुझसे नफरत करो मैं तुमसे नफरत करूं, तभी तो हमारा काम चले। What are we doing to the human earth? हम ह्यूमन अर्थ के साथ क्या कर रहे हैं? हम उसे पोल्यूट कर रहे हैं, डिफाइल कर रहे हैं, तो क्या होगा? That is a defiling. Who is the poet of the poem No Men Are Foreign? James Kirkup, W B Yeats, Robert. ये कुछ क्वेश्चंस होते हैं, ये इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि हर पोएम के अलग-अलग जो है पोएट याद रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसका है James Kirkup. In the end we all shall lie in, हम आ, अंत में हम सबके साथ क्या, we all shall lie in the same earth, हम सारे के सारे जो हैं उसी धरती में जो है वो दफनाए जाएंगे। इसका क्वेश्चन ये होना चाहिए था, Whom should we hate? हमें किससे नफरत करनी चाहिए? Our brothers, our enemies, uh, we should hate none. तो हमें किसी से भी नफरत नहीं करनी चाहिए। A single body beneath all, एक सिंगल बॉडी ब्रीथ करती है बीनीथ ऑल। ये मैंने आपको बताया था यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म जो है वो बनाती है सारी जगह की मिलिट्री को। तो ये हो गया आपका मिलिट्री जो है, यूनिफॉर्म, एक यूनिफॉर्म पूरी मिलिट्री को बता रही है, तो ये सिनेकडोकी हो गया, पार्ट फॉर होल हुआ है। How did the poet prove that there are no foreign countries? With the help of people, with the same way of living and dying, with the help of nature, none. So how did the poet prove that there are no foreign countries? क्योंकि सभी की we have, we share the same feelings, we share common feelings with the same way of living and dying. What should be discouraged according to the poem? कि पोएम के अकॉर्डिंग क्या चीज डिस्करेज की जानी चाहिए? The practice of love and brotherhood, equality, ill practice of hatred and discrimination, none. तो इसका आंसर है, आपको सबको पता है, इल प्रैक्टिस की हमें नफरत नहीं करनी चाहिए, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहिए। क्या ये पॉसिबल है? नहीं है पॉसिबल जी। How can we understand common life on every land? हम कैसे जो है कॉमन uh, लाइफ को समझ सकते हैं? By hating, by proving ourselves powerful, by leaving narrow thinking and hatred, none. अगर हम इंडिविजुअल डिफरेंसेस को एक्सेप्ट कर लें और uh, ये मान लें कि सबकी फीलिंग सेम है, सबसे बड़ी बात होती है इंडिविजुअल डिफरेंसेस को एक्सेप्ट करना। जो मेरे लिए तीन, जो छः है वो दूसरे के लिए नौ है, अगर हम ये एक्सेप्ट कर लें तो आर्ग्यूमेंट ही नहीं होगा, और जब आर्ग्यूमेंट नहीं होगा तो लड़ाई नहीं होगी, लड़ाई नहीं होगी तो युद्ध नहीं होंगे, युद्ध नहीं होंगे तो शांति शांति रहेगी। तो ये है सबसे बड़ी चीज होती है टू एक्सेप्ट इंडिविजुअल डिफरेंसेस। हर व्यक्ति आज के समय में अपने आप को सही साबित करने में लगा रहता है। बात यह है कि जो दूसरे के लिए एक के लिए छः है वो दूसरे के लिए नौ है। तो जब वो इंडिविजुअल डिफरेंसेस को आप एक्सेप्ट कर लेते हैं तो लड़ाई होती ही नहीं है। तो by leaving narrow thinking and hatred. What does the poet ask the people to keep in mind in the last stanza? To hate more, to be powerful, not to pay attention to the words of hate by selfish people. वो कहता है कि when we are told to uh, fight amongst ourselves, तो हम लोग जो है it is us with that we dispossess, that we condemn. तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि हमें जब हमसे कहा जाता है युद्ध करो तो हमें उस बात पे अटेंशन पे नहीं करनी है।
How is man's vision clouded? By hate and narrow thinking, by other people, by other countries. ना, इंसान का जो विजन है वो क्लाउडेड यानी कि बायस्ड क्यों है? नफरत से और नैरो थिंकिंग की वजह से। मैं जो हूँ मैं ही सही हूँ, दूसरा गलत है। नफरत, ये इसी से ही नफरत पैदा होती है। तो by hate and narrow thinking. What does hate do? Kills enemy, proves power, spreads more hate and divides everything. नफरत क्या करती है? नफरत नफरत को फैलाती है और हर चीज बांट देती है। And what is the binding force? That's love. Spreads more hate and divides everything. Who instigates the ordinary people to hate? Religion, God, selfish people for their personal interest, none. ये कुछ मुट्ठी भर लोग होते हैं जो लोगों को इंस्टिगेट करते हैं, लड़ने के लिए उकसाते हैं। That is selfish people for their personal interest. What message this poem conveys? ये पैसे क्या, ये पोएम जो है वो क्या मैसेज कन्वे करती है? Equality and brotherhood, individuality of everyone, everyone is different and none. तो ये बताती है कि इक्वालिटी एंड ब्रदरहुड को ये बताती है, equality and brotherhood and the acceptance of individual differences. What causes war? Hatred, love, religion, countries. Hatred, नफरत, नफरत जो है वो वॉर को पैदा करती है। What is this poem emphasizing? Uh, in this poem, what the poet wants to convey? All people are equal, all people are different, different people live in different countries, none. सब लोग एक समान हैं, सब एक हैं, all people are equal. How can strength be won? By war, by hatred, by love, by the strength. Strength जीती जा सकती है प्यार से, by love. What message does the poet wa- wants to convey? Uh, sorry, what message does the poet want to convey in the poem No Men Are Foreign? All men are brothers, all men are good, all men are bad, God is everywhere. All men are our brothers. सब हमारे भैये हैं और सब भैये हैं। What do we do when we hate others according to the poet? We hate ourselves, we protect ourselves, we save ourselves, we love ourselves. ये उन्होंने लास्ट वाले स्टेंजा में कहा भी है कि अगर हम लड़ते हैं तो हम खुद को खुद को डिस्पोज करते हैं, खुद की निंदा करते हैं, तो we hate ourselves. अगर हम दूसरों से नफरत करते हैं, हम दूसरे को वही देते हैं जो हमारे पास होता है। प्यार होगा तो प्यार देंगे, नफरत होगा तो नफरत देंगे, तो जो हमारे पास होता है हम दूसरे को वही देते हैं। तो ये इस पोएम में कहा गया है कि What do we do when we hate others according to we hate ourselves, तो हम खुद से नफरत करते हैं। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, आज के लिए इतना ही और मिलते हैं कल। कल कोशिश करूंगी कि दो जो हैं वो चैप्टर्स आप लोगों के लिए ले लूँ, और बस आज के लिए इतना ही। मंडे वैसे ही मंडे ब्लूज हो जाता है ना, तो इतना जो है मैंने करवा दिया। आई होप कि आप लोग की पढ़ाई ठीक चल रही हो। जयराम जी की जो मैंने शुरू में अपील करी थी उस पर ध्यान देंगे तो अच्छा रहेगा। Bye bye.